Hello everyone and welcome to the Chem Affinity. So इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे और एक SUMMER RESEARCH INTERNSHIP PROGRAMME के बारे में जो आया है international advance research centre for powder metallurgy and new materials. This is an autonomous R and D centre for the department of science and technology under the government of India. ठीक है, सो गवर्नमेंट ऑफ India के अंडर एक Autonomous Body से आपके पास एक बहुत अच्छा अपॉर्चुनिटी है कि वहां से आप एक internship करें। तो क्या है इसका एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया, कौन कौन स्ट्रीम के स्टूडेंट यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं, कितना अमाउंट स्टाइपेंड मिलेगा, ये सब कुछ हम डिटेल्स में डिस्कस करेंगे। मगर आगे बढ़ने से पहले अगर आप ये चैनल पर नए हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए एंड अपने दोस्तों के साथ शेयर भी कीजिए। देखो ऐसी जो unique unique internship related update है ये सिर्फ और सिर्फ हमारे चैनल पे आपको देखने को मिलेगा। आज आ रहा है ये वीडियो, इसके बाद अगले दिन कल भी आएगा एक internship रिलेटेड अपडेट। तो हर दिन हम आ, कोई ना कोई internship रिलेटेड इंफॉर्मेशन आपको देते रहेंगे, ताकि हम भी चाहते हैं कि आपका कहीं पर भी एक internship लग जाए, ठीक है, ताकि आपका वो भी जो सीवी में कुछ आ, लिखने के लिए कुछ मिल जाए, ठीक है। देखो हम एक बहुत छोटा सा चैनल है, आप हमारा सब्सक्राइबर देख सकते हो, हम भी आ, मतलब बड़ा सपना देखते हैं, तो प्लीज आप लोग के सपोर्ट के बिना हम आगे नहीं बढ़ सकते। So please subscribe the channel. So इसका Official website में आने के बाद SUMMER INTERNSHIP क्लिक करने के बाद ये जो Official नोटिफिकेशन है वो आ जाएगा। उस पर क्लिक करने के बाद ये जो इंटरफेस है वो आ जाएगा, ठीक है। तो SUMMER INTERNSHIP जो प्रोग्राम है वो ARCI जो Autonomous Body है उसमें दो कैंपस है, एक हैदराबाद कैंपस एक चेन्नई कैंपस, ठीक है। तो दोनों के अंदर summer research internship program this year conduct किया जाएगा, ठीक है। सो क्या है इसका एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया? देखो, the student who will be completing first year of MSc और एमएस, ठीक है। तो आप मई जून में आपका uh, जो सेकेंड सेम है वो कंप्लीट हो जाएगा, तो आप यहाँ पर एलिजिबल है। अगर आपके जो फर्स्ट ईयर है वो कंप्लीट होने वाला है इन मई, तो आप यहाँ पर अप्लाई कर सकते हो। लेकिन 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 यहाँ पर एक कंडीशन दिया हुआ है कि the rank within the top ten percent of their present classes, ठीक है, तभी आप यहाँ पर अप्लाई कर सकते हो। सो स्पेशलाइजेशन क्या है और कौन कौन स्ट्रीम के स्टूडेंट यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं? Metallurgy, metallurgy and materials, ceramic, chemicals, nano technology, mechanical engineering और physics, chemistry, material science and nano science, इस स्ट्रीम के स्टूडेंट यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। सो uh, कितना नंबर ऑफ स्टूडेंट को uh, लिया जाएगा?
Maximum forty to fifty student इस पर uh, लिया जाएगा इस summer research programme में, ठीक है। सो ड्यूरेशन क्या होने वाला है, forty five to sixty days का होगा, that is from May to June 2023। Okay, देखो और यहाँ पर कुछ uh, जो स्टाइपेंड वगैरह प्रोवाइड किया जाएगा कि नहीं, देखो कुछ स्टाइपेंड प्रोवाइड नहीं किया जाएगा, उसके साथ साथ ट्रैवलिंग अलाउंस और लोकल ट्रांसपोर्ट और एकोमोडेशन कुछ भी प्रोवाइड नहीं कर रहे हैं, ठीक है। <coughs> तो आपको खुद से जो अरेंजमेंट है वो करना होगा, ठीक है। देखो यहाँ पर कुछ एप्लीकेशन फी नहीं है, ठीक है। सो आंख बंद करके आप अप्लाई कर दो, जो होगा देखा जाएगा। अगर आप सिलेक्ट भी होते हो ना तो समर <coughs> में छुट्टियां पड़ती है दो महीने का, ठीक है। तो छुट्टियां को बर्बाद मत करो, आप चला जाओ वहां पर, internship कर लो, एक एक्सपीरियंस आ जाएगा, वो बहुत काम में आएगा, जो बाद में काम में आएगा आपको अभी समझ में नहीं आएगा, ठीक है। सो यहाँ पर आ, कुछ एप्लीकेशन फी नहीं है, अप्लाई कर दो। अगर सिलेक्ट भी हो जाते हो तो चला जाओ, मेरा मानना है कि चला जाओ, ताकि आ, जो आ, गर्मी की छुट्टी होती है आ, दो महीने का, उसको अच्छे से काम में लगाओ, ठीक है। So last date of application क्या है, थर्टी फर्स्ट मार्च 2023 है आ, आपका जो last date of online application है। सो, अगर आपके पास कुछ भी दिक्कत आए यहाँ पर आ, आप मेल कर सकते हो और हमारे जो whatsapp group है वहाँ पर आप पूछ सकते हो, कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो, कहीं पर भी पूछ सकते हो, you are the most welcome, ठीक है। एंड जो लिंक है whatsapp group का लिंक मैं नीचे दे दूंगा, उसके साथ साथ ये यहाँ पर जो भी इम्पोर्टेंट लिंक है मैं नीचे जो डिस्क्रिप्शन है वहाँ पर दे दूंगा, वहाँ से आप जाके डायरेक्ट अप्लाई भी कर सकते हो, देख भी सकते हो, ठीक है। सो internship में क्या क्या research टॉपिक मिलने वाला है, देखो जो हैदराबाद कैंपस है उसमें nano material, ceramic process, engineering coating, sol gel coating, laser processing और materials, carbon materials, solar energy materials, materials characterization and testing. And Chennai campus में जो होगा hydrogen and fuel cell technology, automotive energy materials, ठीक है। ये जो टॉपिक है ये बहुत डिमांड में है और आगे भी होगा, जैसे solar energy materials, hydrogen and fuel cell technology, क्योंकि हम धीरे धीरे uh, क्या कर रहे हैं, रिन्यूएबल एनर्जी सोर्स की तरफ आगे बढ़ रहे हैं, ठीक है। सो uh, मतलब आगे बहुत ज़्यादा स्कोप है इन टॉपिक को। सो, आपके पास बहुत अच्छा अपॉर्चुनिटी है यहाँ पर अप्लाई करने का। तो अप्लाई कैसे, सो, नीचे मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, वहां से जाके आप डायरेक्ट अप्लाई कर सकते हो। तो जो लिंक वहां पर मैं डालूंगा वो वहां पर क्लिक करने के बाद ऐसे कुछ इंटरफेस आएगा। सो आपको प्रेफरेंस ऑर्डर, थ्री प्रेफरेंस ऑर्डर डालना है आपके हिसाब से। देखो जैसे आ, मैं कर रहा हूँ, यहाँ यहाँ से आपको करना है आपके पसंद के हिसाब से, ठीक है। सो मैं सोलर एनर्जी और मटेरियल कैरेक्टरिस्टिक और टेस्टिंग डाल रहा हूँ ऐसे। देन नैनो मटेरियल्स, ऐसे करके यहाँ पर तीन टॉपिक जो है वो चूज करना है। देन आपका नेम डालना है, ईमेल आईडी डालना है, फ़ोन नंबर डालना है, डेट ऑफ बर्थ ये डालना है। देन कहाँ से कब तक आप करना चाहते हो, ठीक है, वो डालना है। देन जेंडर, देन कैटेगरी, आपका क्या कैटेगरी, और देन पीडब्ल्यूडी आप है कि नहीं। देन एजुकेशनल क्वालिफिकेशन यहाँ पर आपको डालना है, जो भी आपके एजुकेशनल क्वालिफिकेशन है वो डालना है। Then same <coughs> same year of passing, mark obtained, maximum marks and CGPA ये भी आपको डालना है। देन आपके प्रेजेंट डिग्री क्या है, यहाँ पर uh, जो एमएससी कर रहे हो कि एमएस कर रहे हो, ये <coughs> सॉरी यहाँ पर डालना है। देन ब्रांच स्पेशलाइजेशन, पहले तो ये चूज करना है। देन इसके बाद स्पेशलाइजेशन, किसमें आप स्पेशलाइजेशन कर रहे हो। देन आपके यूनिवर्सिटी के नेम डालना है and college name and university का नेम डालना है। देन आपका सेमेस्टर कब तक कंप्लीट हो जाएगा ये डालना है। देन अभी तक कितना सीजीपीए है आपके पास and the current current rank in the class, ठीक है, सो ये डालना है। और आगे मतलब पहले आप कभी अटेंड किया हो कि नहीं, uh, यहाँ पर येस और नो करना है। देन उसके बाद सिंपल यहाँ पर फोटो अपलोड करना है एंड uh, आपका जो सिग्नेचर है वो अपलोड करना है। दोनों का जो फॉर्मेट रहने वाला है वो है जेपीजी मोड में एंड जो साइज रहने वाला है वो 500 केबी से कम, कम होना चाहिए, ठीक है। देन उसके बाद यहाँ पर आप यहाँ प्लेस डाल दीजिए, देन सबमिट कर दीजिए, ठीक है। सो यही था जो internship रिलेटेड अपडेट एक जो आया है ARCI के तरफ से, जो एक Autonomous Body है। सो बहुत अच्छा स्कोप है आपके पास, इसको काम में लगाओ। और अगर वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए। And thank you for watching the video. God bless you all.